दोस्तों आज के स्विडियों बात करने वाला हूँ Redmi के एक नय अपकमिंग gaming smartphone के बारे में जिसकी जो launch date वागर है वो यहाँ पर confirm होकर क्या चुकी है और अगर आपका जो budget है वो मतलब ठीक ठाक है और आप यहाँ पर एक काफी अच्छा gaming smartphone ढूड रहे हैं और Redmi K50 सिरीज होने वाली जिसमें आपको बहुत सारे smartphone देखने को विलेंगे अब Redmi K50 सिरीज के जो smartphone है वो launch होने वाले है 16 February को चाइना में इनका जो Chinese launch है वो यहाँ पर 100% confirm कर दिया गया है 16 February को यह जो smartphone है वो Chinese smartphone market में launch होने वाले है अब बात आते ही कि इस smartphone के features क्या होंगे तो Redmi K50 का जो gaming edition है उसके features निकल करके आचुके है यह जो smartphone है वो सबसे पहले आपको 4K display के यह जो smartphone है सबसे पहले आपको यहाँ पर 6.67 inch की FHD Plus 2 की display के साथ में देखने को मिलेगा स्मार्टफोन अगर बात करें के आपको 64 Megapixel का आपको ट्रिपल लियर क्यामरा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा उसके साथ में 16 Megapixel का front facing camera selfie के लिए 4700 mAh की बैटरी 120 Watt का fast charger Android 12 side mounted fingerprint sensor और यहाँ पर soldier जो button है वो भी देखने को मिल जाएगी तो यह कुछ features हैं जो कि आपको यहाँ पर Redmi K50 Gaming Edition वाले स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाली है और यह स्मार्टफोन चाइना के साथ साथ में इंडिया में भी बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा possible है कि मार्च की महीने में यह जो स्मार्टफोन है वो यहाँ पर announce कर दिया जाएगा अब दोस्तों आपका क्या opinion है Redmi K50 Gaming स्मार्टफोन के बारे में क्या आप इस high level स्मार्टफोन को purchase करना prefer करेंगे आप अपना opinion हमें जरूर से comment box में comment करना मत भूलेगा दोस्तों की तापस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करेगा इसके साथ अगर आपने अभी तक यार चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को अभी के भी subscribe करेगा